स्वागत है आपका School Raj Theory में। आज हम करने जा रहे हैं कक्षा आठ के अध्याय एक के प्रश्नोत्तर, फसल उत्पादन एवं प्रबंधन। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उसी सब छांट कर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। एक स्थान पर एक ही प्रकार के बड़ी मात्रा में उगाए जाने वाले पौधों को क्या कहते हैं? फसल कहते हैं। फसल उगाने से पहले प्रथम चरण मिट्टी की तैयारी होती है। क्षतिग्रस्त बीज जल की सतह पर तैरने लगते हैं। फसल उगाने के लिए पर्याप्त सूर्य की प्रकाश एवं मिट्टी से पोषक एवं जल आवश्यक है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है, मैच द फॉलोइंग है, कॉलम ए को कॉलम बी से मिलाना है। खरीफ की फसल, खरीफ की फसल कौन सी हो गई? धान, मक्का। ठीक है, रबी की फसल गेहूं, चना। रासायनिक उर्वरक कौन से हैं? यूरिया और सुपर फॉस्फेट। और कार्बनिक खाद कौन सी है? मवेशियों का चारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न के दो दो उदाहरण दीजिए। खरीफ की फसल उदाहरण कौन कौन से हो गए? मूंगफली और मक्का। और रबी की फसल है के उदाहरण है गेहूं व चना। अगला क्वेश्चन है, निम्न पर अपने शब्दों में एक एक पैराग्राफ लिखिए। मिट्टी तैयार करना। मिट्टी तैयार करना, फसल उगाने से पहले मिट्टी तैयार करना प्रथम चरण है। इससे मिट्टी को पलटकर पोला बनाया जाता है, जिससे पौधों की जड़ों की गहराई तक जाकर सरलता से श्वसन करती हैं, क्योंकि पोली मिट्टी में केंचुए, सूक्ष्मजीव की वृद्धि होती है जो मिट्टी को ह्यूमस बनाते हैं। ठीक है, सेकंड है इसका बुआई। फसल उत्पादन का सबसे महत्वपूर्ण चरण है बुआई। अच्छी गुणवत्ता वाले स्वस्थ बीजों का चयन करके पारंपरिक तरीकों से सीड ड्रिल की सहायता से बीजों की बुआई की जाती है। सीड ड्रिल की सहायता से बीजों के समान दूरी एवं गहराई से बोया जाता है। कुछ पौधों के बीजों को पौधशाला में पौध तैयार कर कर रोपित किया जाता है। नेक्स्ट है निराई। खेत में पौधों के साथ अवांछित पौधे उग जाते हैं जिन्हें खरपतवार कहते हैं। यह खरपतवार फसलों की वृद्धि को नुकसान पहुंचाते हैं। इस कारण से इन्हें हटाना आवश्यक है। खरपतवार को हटाने की प्रक्रिया ही निराई कहलाती है। आजकल खरपतवार को हटाने के लिए खरपतवारनाशी का छिड़काव किया जाता है। थ्रेसिंग, काटी गई फसल व बीजों या दानों को भूसे से अलग करना, इस क्रिया को क्या कहते हैं? थ्रेसिंग कहते हैं। यह कार्य कंबाइन मशीन द्वारा किया जाता है। कुछ किसान विनोइंग फेंकने वाली मशीन से द्वारा अनाज को अलग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न फाइव, स्पष्ट कीजिए कि उर्वरक खाद से किस प्रकार भिन्न है। उर्वरक क्या क्या है? उर्वरक मानव निर्मित लवण है और खाद प्राकृतिक पदार्थ है, गोबर व पौधों एवं अवशिष्ट अवशिष्ट के विघटन से प्राप्त होता है। ठीक है, उर्वरक फैक्ट्री में बनाया जाता है, खादों को, खाद को कहाँ बनाया जाता है? खेतों में बनाया जाता है। उर्वरक मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं करता और खाद से मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा अधिक होती है। उर्वरक में पादप पौधे जैसे नाइट्रोजन, फॉस्फेट, पादप पोषक जैसे होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम की प्रचुर मात्रा होती है और खाद में पादप की तुलनात्मक रूप से कम होते हैं, पोषक तत्व कम होते हैं। सिंचाई किसे कहते हैं और जल संरक्षित करने वाली सिंचाई की दो विधियों का वर्णन करना है। सिंचाई निश्चित अंतराल में खेत में जल देना ही सिंचाई कहलाता है। जल संरक्षित करने वाली सिंचाई की दो विधियाँ हैं, छिड़काव तंत्र व डीप तंत्र। छिड़काव तंत्र, इस विधि का उपयोग असमतल भूमि पर सिंचाई हेतु किया जाता है। इस विधि में मुख्य पाइप में निश्चित दूरी पर उद्धव पाइप लगाकर उनके ऊपर घूमने वाला नोजल लगाए जाते हैं। जब पंप की सहायता से जल मुख्य पाइप से भेजा जाता है तो वह घूमते हुए नोजल से बाहर निकलता है। इसका छिड़काव वर्षा की तरह होता है, जो लॉन, कॉफ़ी खेत, कॉफ़ी की खेती और अन्य फसलों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। दूसरा है ड्रिप तंत्र। इस विधि में जल बूंद बूंद करके सीधे पौधों की जड़ों में जाता है। फलदार पौधे, बगीचे, वृक्षों को पानी देने हेतु ये सर्वोत्तम विधि है। इस विधि में जल बिल्कुल व्यर्थ नहीं होता। यह जल कम वाले क्षेत्रों में के लिए वरदान है। प्रश्न सातवां है, यदि गेहूँ को खरीफ ऋतु में उगाया जाए तो क्या होगा? चर्चा कीजिए। गेहूँ शीत ऋतु की फसल है। यदि इसे वर्षा ऋतु या खरीफ ऋतु में उगाया जाएगा तो वह अनुकूल मौसम नहीं होगा। इससे क्या होगा? अधिक जल के कारण फसल का उत्पादन नहीं हो पाएगा। अगला क्वेश्चन है, खेत में लगाकर फसल उगाने से मिट्टी पर क्या प्रभाव पड़ता है? लगातार फसल उगाने से क्या प्रभाव पड़ता है खेत में? खेत में लगातार फसल उगाने से मिट्टी के पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। वह ह्यूमस तथा नाइट्रोजन की कमी होने के कारण लगातार बोई जाने वाली फसल की गुणवत्ता तथा मात्रा में प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। खरपतवार क्या है? प्रश्न नंबर नौ, हम उनका नियंत्रण किस प्रकार कर सकते हैं? खरपतवार खेतों में पौधों के साथ साथ अवांछित पौधे उग जाते हैं।
जो मिट्टी में जल तथा पोषक तत्वों की मात्रा को कम कर देते हैं तथा फसल पर विपरीत प्रभाव डालते हैं, उन अवांछित पौधों को क्या कहते हैं? खरपतवार कहते हैं। इनको नियंत्रण करने के किसान निराई की प्रक्रिया का यूज़ करता है। इस हेतु समय समय पर अवांछित पौधों को जड़ सहित हटाया जाता है। इससे क्या होता है? इसके अलावा खरपतवार नाशी रसायन का छिड़काव किया जाता है, जिससे खरपतवार नष्ट हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न बॉक्स को सही क्रम में इस प्रकार लगाइए कि गन्ने की फसल उगाने को रेखा चित्र द्वारा तैयार किया जा सके। सही क्रम मिट्टी तैयार करना प्रथम चरण, खेतों की जुताई, खाद देना, बुआई, सिंचाई, कटाई व फसल को चीनी मिल में भेजना। प्रश्न नंबर ग्यारह है, पहली है, करिएगा आप सॉल्व, नहीं आए तो इसमें ज़रूर देखिएगा। धन्यवाद।